हेलो दोस्तों, welcome to road to IIT। और जैसे कि आप सबको पता है कि अभी हमारा JEE Mains 2020 rank booster question series चल रहा है और रोज़ साढ़े छः बजे हमारा वीडियो अपलोड होता है और अभी हम लोग पढ़ रहे हैं 3D Geometry. ठीक है, तो आज के लिए मैंने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन लिया है। प्रीवियस ईयर IIT JEE 2006 में आया हुआ क्वेश्चन है। इसमें हमारा तीन फार्मूला कवर अप हो रहे हैं। ठीक है, बड़े बड़े तीन इंपॉर्टेंट फार्मूलाज कवर हो रहे हैं और काफ़ी कॉन्सेप्ट इसमें कवर हो रहा है, तो इसलिए मैंने ये क्वेश्चन लिया है। पहले मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ आपके लिए। हमें बोला है a plane passes through one minus two one. ठीक है, एक प्लेन का इक्वेशन हमें फाइंड करना है जो पास होता है इस पॉइंट से, okay, and is perpendicular to two planes this and this. ये प्लेन इसमें पास हो रहा है और इन दोनों प्लेन के परपेंडिकुलर है। Then the distance of that plane from this point is what. ठीक है, मतलब पहले तो हमें ये एक पॉइंट दिया है, ध्यान से देखना, वन टू टू, और उस, आ, उस पॉइंट से हमें एक प्लेन का डिस्टेंस फाइंड करना है। ठीक है, सपोज कि ये प्लेन का हमें डिस्टेंस फाइंड करना है और ये प्लेन क्या है, ये प्लेन इस पॉइंट से पास हो रहा है और ये दोनों प्लेन के परपेंडिकुलर है। ठीक है, अब हमें एक चीज़ पता होनी चाहिए कि equation of plane, equation of plane passing through point x one y one z one is a x minus x one plus b y minus y one plus c z minus z one is equal to zero. ठीक है, a into x minus x one plus b into y minus y one plus c into z minus z one is equal to zero. This is standard form of equation. जब हमें पॉइंट दिया हो और हमें आ, ये जो ए बी सी है ये है डायरेक्शन रेशियोज। ठीक है, A B C are nothing but a direction ratio. उसे हम बोल सकते हैं कि परपेंडिकुलर, नॉर्मल भी हम बोल सकते हैं कि जो प्लेन का नॉर्मल होता है this is that only. Okay, इसके अलावा एक और भी हमारे पास इक्वेशन होता है जो वेक्टर फॉर्म में होता है, वो भी मैं बता दे रहा हूँ यहाँ पे कि इक्वेशन इन वेक्टर फॉर्म, ठीक है, इक्वेशन इन वेक्टर फॉर्म वो होता है आर आर वेक्टर। ठीक है, मतलब कि जो पॉइंट होता है उसका वेक्टर, यहाँ पे हमें ये पॉइंट दिया है, into n cap. N cap मतलब कि जो नॉर्मल है उसका unit vector is equal to d, d मतलब कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ओके, अब आ, पहली चीज हमें पॉइंट पता है, हमें यहाँ दोनों इक्वेशन में एक ही चीज चाहिए। एक तो हमें चाहिए परपेंडिकुलर, जो प्लेन का परपेंडिकुलर होता है वो, और एक चाहिए पॉइंट। पॉइंट हमें क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन है दिस वन। ठीक है, तो x one y one z one हमें दिया हुआ है। अब हमें सिर्फ फाइंड करना है A B C that is direction ratio, और उसके लिए हमें फाइंड करना पड़ता है नॉर्मल। तो अब हमें बोला है कि ये प्लेन का, ये जो प्लेन है ये इन दोनों प्लेन के नॉर्मल है, ध्यान से समझना, इन दोनों प्लेन के नॉर्म परपेंडिकुलर है, इन दोनों प्लेन के परपेंडिकुलर है। ठीक है, मतलब कि इन दोनों के परपेंडिकुलर जो, इन दोनों का जो परपेंडिकुलर होगा वो हमारा प्लेन होगा। तो उसका मतलब है कि ये जो गिवन प्लेन है उसके लिए एन हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, परपेंडिकुलर जो है वो हम कैसे फाइंड कर सकते हैं कि ये जो दो इक्वेशन गिवन है उन दोनों का परपेंडिकुलर हम पता कर सकते हैं। Two minus two one, two minus two one, जो कोफिशिएंट्स होते हैं this is nothing but a perpendicular, two minus two one, और यहाँ है वन माइनस वन टू, यहाँ है वन माइनस वन एंड टू, ठीक है। दोनों के हमें परपेंडिकुलर पता है, दिस इज एन वन और दिस इज एन टू। अब दोनों के परपेंडिकुलर है हमारा, दोनों के परपेंडिकुलर, तो कोई भी दो वेक्टर हो और उसके परपेंडिकुलर हमें फाइंड करना हो तो वो हम कर सकते हैं क्रॉस प्रोडक्ट से, ये मैंने आपको सिखाया था। तो हमारा जो फाइनल परपेंडिकुलर फाइनल वेक्टर होगा वो होगा n is equal to N one cross N two. That means कि two minus two one cross one minus one two. बहुत सारी आप बुक चेक करोगे उसमें ये बहुत डिफरेंट तरीके से इसका सॉल्यूशन दिया, मैं बहुत डिफरेंट तरीके से कर रहा हूँ। कॉन्सेप्चुअली मैं जा रहा हूँ कि n is equal to N one cross N two, इससे हमें इन दोनों के परपेंडिकुलर मिलेगा और इन दोनों के जो परपेंडिकुलर होगा वही हमारा इसका इसके भी परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि ये प्लेन इन दोनों के परपेंडिकुलर है। ओके, अब इसका क्रॉस प्रोडक्ट कैसे फाइंड करना है हमें पता है कि ये हो जाएगा minus two one minus one two, ठीक है, minus two one and minus one two. Perpendicular cross product कैसे करते हैं वो तो आई होप कि सबको पता होगा, ठीक है। और ये हो जाएगा टू माइनस टू और वन माइनस वन, ठीक है। ओके, एक्स के लिए हमने पहले ये दोनों को हटा दिया, फिर ये जो बचा वो लिखा, फिर इसीलिए y की तरह से y में आगे माइनस लिखते हैं हम, टू वन वन टू लिख दिया, और फिर लास्ट में z के लिए लास्ट z कोऑर्डिनेट हटा दिया और two minus two one minus one, ठीक है। अब इसका सिंप्लीफाई मैंने किया तो ये आ गया दिस, ओके, ये माइनस थ्री और ये भी माइनस थ्री और ये हो जाएगा जीरो। तो ये हमारा मिल गया नॉर्मल, जो हमें गिवन प्लेन है, जो हमें गिवन प्लेन नहीं, जो हमें रिक्वायर्ड प्लेन है उसका नॉर्मल ये है, ठीक है। लेकिन हमें क्या चाहिए, एन कैप चाहिए, क्योंकि हमें क्या फाइंड करना है, डायरेक्शन रेशियोज। रेशियोज रेशियोज कैसे मिलता है हमें कि डायरेक्शन रेशियो जो ए होगा, यहाँ पे हमें वेक्टर मिला है minus three comma minus three comma zero, तो इसके लिए एन कैप क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। एन कैप क्या होगा, this is nothing but a n. तो एन कैप क्या होगा, एन कैप होगा n divided by mod n, that means कि minus three comma minus three comma zero divided by square root of minus three का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर, ठीक है। मोड एन, इसका मोड क्या होता है, square root of a square plus b square plus c square. Okay, तो ये हो जाएगा minus three comma minus three comma zero और ये दे देगा मुझे नाइन नाइन, that means टू, यहाँ पे क्या हो जाएगा ये एटीन हो जाएगा, ठीक है। तो बाहर थ्री आ जाएगा तो थ्री रूट टू, ये हो जाएगा थ्री रूट टू। तो अगर मैं सेपरेट दे देता हूँ तो ये हो जाएगा minus one by root two comma minus one by root two comma zero, ये मेरा हो गया एन कैप। और यहाँ से ये हो गया unit normal vector for the required plane. Okay, और यही हमें देता है डायरेक्शन वेक्टर्स, डायरेक्शन को डायरेक्शन रेशियोज। तो ये मेरा हो जाएगा ए ये मेरा हो जाएगा बी और ये मेरा हो जाएगा सी, ठीक है। अब हमें ए बी सी भी पता चल गए डायरेक्शन रेशियोज जो मैंने यहाँ पे बताया था ये इक्वेशन के लिए। ध्यान से देखो ये इक्वेशन, ये इक्वेशन के लिए जो डायरेक्शन रेशियोज थे वो ए बी सी वो हमें पता चल गए कैसे, परपेंडिकुलर, अ, यूनिट वेक्टर से। ओके, तो अब मैं क्या करूँगा, हर एक वैल्यू यहाँ पे पुट कर दूंगा, हर एक वैल्यू यहाँ पे पुट कर दूंगा। तो ये क्या हो जाएगा, इक्वेशन होता है a into x minus x one plus b into y minus y one plus c into z minus z one is equal to zero. A क्या आया है मेरा minus one by root two और एक्स माइनस एक्स वन क्या था, पॉइंट हमें कौन सा गिवन था, पॉइंट हमें गिवन है one minus two one, one minus two one is the point given. तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स माइनस वन, यहाँ पे हो जाएगा प्लस लिखने के बाद, अ, बी हमारा आया है again minus one by root two और ये हो जाएगा वाई माइनस टू यहाँ पे पुट करूँगा तो ये हो जाएगा प्लस टू और प्लस सी हमारा आया था zero, z minus one is equal to zero. तो यहाँ से ये हो जाएगा minus one by root two into x minus one minus one by root two into y plus two is equal to zero. Minus one by root two common और यहाँ चला जाएगा तो वो भी कैंसिल हो जाएगा। तो एक्स माइनस वन फिर माइनस वन बाई रूट टू गया तो plus y plus two is equal to zero, that means कि x plus y plus one is equal to zero. ये मेरा बन गया प्लेन का equation, this is my plane equation. ये हमें नहीं पूछा है एक्चुअली, ये हमने नहीं, आ, ये इक्वेशन में नहीं, आंसर ये नहीं आया अभी तक, है ना। मल्टीपल चॉइस में ये भी दे सकते हैं। हमें क्या पूछा है, इस प्लेन से, ये जो हमें प्लेन मिला है, कौन सा प्लेन मिला है हमें, ये प्लेन जो हमें मिला है ये है x plus y plus one is equal to zero. ये प्लेन से ये पॉइंट का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है, ये प्लेन से ये पॉइंट का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो पॉइंट से प्लेन, प्लेन से पॉइंट का परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फॉर्मूला भी हमें पता होना चाहिए। जैसे हम, आ, किसके लिए लिखते हैं, जैसे हम लाइन के लिए लिखते हैं वैसे ही प्लेन के लिए भी फॉर्मूला है। क्या है फॉर्मूला वो, कि डिटर्मिनेंट ऑफ, सपोज के पॉइंट हमारा है A B C, let's say A B, A comma B comma C point है, ठीक है, और प्लेन का इक्वेशन हमें दिया है, लेट्स से कि x, plus y plus z is equal to D, इस तरह से इक्वेशन है, ठीक है, या फिर x plus y plus z minus d is equal to zero है, ठीक है, ये हमारा प्लेन का इक्वेशन है। तो मैं क्या करूँगा, ये जो पॉइंट्स होंगे वो यहाँ पे रख दूंगा, ये इक्वेशन में, ये इक्वेशन में पॉइंट्स रखूंगा, तो यहाँ पे आ जाएगा a plus b plus c minus d, ठीक है, divided by square root of, यहाँ पे जो कोफिशिएंट्स है उसका स्क्वायर होगा। सपोज कि यहाँ पे कोफिशिएंट कुछ, कुछ भी दिया हो सकता है, यहाँ पे अभी वन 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 है तो वन प्लस वन प्लस वन होगा, उनका स्क्वायर होगा। सपोज कि मैं स्टैंडर्डाइज इक्वेशन लेता हूँ, लेट्स, uh, अज्यूम कि मैं कुछ और लिख के दिखाता हूँ, ठीक है, एकदम जनरलाइज फॉर्म में दिखाता हूँ कि ध्यान से सुनना, एक सेकेंड, इसको पूरा मैं मिटा देता हूँ। क्या हो जाएगा कि distance of a point from a plane, ठीक है। पॉइंट कौन सा ले रहा हूं मैं, पॉइंट ले रहा हूं मैं x one comma y one comma z one, ठीक है। और प्लेन ले रहा हूं मैं a x plus b y plus c z plus d is equal to zero, ठीक है। बहुत ही स्टैंडर्ड ले रहा हूं अभी। तो ये डिस्टेंस हो जाएगा मेरा ए एक्स वन, मतलब यहाँ पे वैल्यू पुट कर दूंगा मैं, यहाँ पे ये पॉइंट यहाँ पे सिर्फ मुझे पुट करना है बस। तो a x one plus b y one plus c z one plus d, ठीक है, डिवाइडेड बाय हो जाएगा स्क्वायर रूट में कोफिशिएंट का स्क्वायर, मैंने जैसे आपको आगे बताया a square plus b square plus c square, ठीक है। और इसका भी मोड़ लेना है क्योंकि डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होता है। यही ऑलमोस्ट सेम प्रोसीजर होता है कि जब हमें लाइन से पॉइंट का फाइंड करना होता है। जब मैंने प्रीवियस बताया था, प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने पढ़ाया था, तब भी मैंने ये समझाया था आपको कि जब पॉइंट से लाइन का भी डिफरेंस फाइंड करना, डिस्टेंस फाइंड करना हो परपेंडिकुलर, तब भी ऑलमोस्ट सेम ही फॉर्मूला होता है। ओके, तो इस क्वेश्चन के लिए कैसे होगा आप बताओ मुझे, इस क्वेश्चन के लिए कैसे होगा? इस क्वेश्चन के लिए ये हमारा है प्लेन, क्या है प्लेन हमारा, x plus y plus one is equal to zero is my plane, ठीक है। और पॉइंट कौन सा गिवन है, पॉइंट गिवन है वन टू टू। चलो तो इसको यहाँ पे पुट कर दो, तो ये हो जाएगा one plus two plus z तो है ही नहीं यहाँ पे, तो वन आ जाएगा सिर्फ, और डिवाइडेड बाय कोफिशिएंट्स का स्क्वायर, तो square root of one square plus one square plus zero square, one square plus one square plus zero square, ठीक है। तो ये हो जाएगा, ऊपर आ जाएगा फोर, नीचे आ जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ टू, तो ये मुझे दे देगा two root two, which is my final answer. I hope सबको ये समझ में आया होगा। Two root two is my final answer. तो यहाँ पे मैं लिखूंगा, यहाँ मेरा आंसर आ जाएगा two root two, this is my final answer, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट इसमें क्लियर हुए हैं हमारे, ठीक है। तो I hope सबको ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। फिर से बता रहा हूँ कि हमें नॉर्मल फाइंड करना है, हमें ये बोला है कि ये दोनों प्लेन के परपेंडिकुलर है हमारा प्लेन, ये दोनों प्लेन के परपेंडिकुलर है हमारा प्लेन, ठीक है। तो उसका मतलब क्या हुआ कि इन दोनों के जो परपेंडिकुलर होंगे वही होगा आ, हमारे प्लेन का परपेंडिकुलर, ठीक है। क्योंकि अगर ये दोनों प्लेन से हमारा प्लेन परपेंडिकुलर है तो उन दोनों के परपेंडिकुलर से हमारा प्लेन का भी परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर होगा। कैसे, अगर मैं आप बोलोगे तो मैं ग्राफ से भी आपको समझा दे सकता हूँ, ठीक है। कि सपोज कि ये एक, दो कोई प्लेन है, लेट्स अज्यूम कि ये है एक प्लेन, ठीक है, ध्यान से देखना, और ये कोई दूसरा प्लेन है, ठीक है, इस तरह से ये कोई दूसरा प्लेन है, ठीक है। इसका परपेंडिकुलर ये है और इसका परपेंडिकुलर ये है, ठीक है, ये दोनों का, इन दोनों का परपेंडिकुलर है। अब हमें बोला है कि इन दोनों के परपेंडिकुलर है हमारा तीसरा प्लेन, हम, हमारा प्लेन, ठीक है। तो हमारा प्लेन, तो अगर मैं इन दोनों के परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूं तो सपोज के वो इस तरह से आएगा कहीं पे, इन दोनों के परपेंडिकुलर जो पेज से बाहर आ रहा हो, ठीक है, इस तरह से, ओके, पेज से किस तरह से आ रहा है, बाहर आ रहा है, और वो भी आप समझ लो कि पेज से बाहर ऊपर की साइड आ रहा है, पेज से बाहर ऊपर की साइड आ रहा है, तो ये इस तरह से पेज के बाहर ऊपर की साइड आ रहा है। एक्चुअली ये किस तरह से ड्रॉ होगा, इस तरह से होगा। ये एक्स एक्सिस पे है, ये वाई, ये एक्स पे, ये वाई पे, तो ये इस तरह से जेड पे आएगा, ठीक है, इस तरह से ये दोनों के परपेंडिकुलर बन जाएगा। तो इन दोनों के परपेंडिकुलर ये है, तो इससे मैं बाहर अगर इस तरह से ऊपर लूंगा तो देखो ये इसके परपेंडिकुलर आ रहा है। अगर आप थ्री डी में इमेजिनेशन करोगे ना तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो इसी तरह से हमने वो कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल किया और हमने इन दोनों के नॉर्मल से क्रॉस प्रोडक्ट करके, क्योंकि तो हमें पता है कि दोनों का दो वेक्टर हो और उसका हमें नॉर्मल फाइंड करना हो तो क्रॉस प्रोडक्ट से मिलता है। तो मैंने दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट करके ये इस प्लेन का रिक्वायर्ड प्लेन का नॉर्मल फाइंड कर लिया, उसका यूनिट वेक्टर निकाला फिर मैंने, ठीक है, उसका मैंने यूनिट वेक्टर निकाला और उससे मैंने डायरेक्शन रेशियो फाइंड कर लिया। डायरेक्शन रेशियो से मैंने प्लेन का इक्वेशन फाइंड कर लिया और प्लेन के इक्वेशन से मैंने पॉइंट से प्लेन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड कर दिया, ठीक है। सो आई होप ये क्वेश्चन सबको समझ में आया होगा। So that's it for this video guys. Video पसंद आया तो Like कर दीजिए, Share कर दीजिए और Comment करना ना भूले। अभी और मैं एक दो क्वेश्चन ये 3D Geometry पे ही लेने वाला हूँ, तो मेरे साथ बने रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।